नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। एक ऐसी स्टोरी लेकर आपके समक्ष आए हैं कि शायद उसका शिकार आप भी हो रहे हो, जहां पर लगातार एलजी एडमिनिस्ट्रेशन की ओर से भ्रष्टाचारियों पर लगाम कसने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ ये कहेंगे, चाहे वो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के हो, चाहे सीबीआई के हो, चाहे पुलिस विभाग के, चाहे किसी और अन्य विभाग के हों, जो भी जितने भी भ्रष्टाचार करने वाले लोगों पर अब शिकंजा कसना शुरू हो चुका है। उसी की तरफ बात करें, अस्पतालों की बात करें तो अस्पतालों में भी अब ये ट्रेंड चलना शुरू हो गया। यानी गवर्नमेंट इदारे में बैठकर आप सरकार से तनख्वाह मोटी मोटी पाते हैं आम जनता की सेवा के लिए, पर वहां पर बैठ के भी अपना एक अलग एजेंडा आप चला रहे हैं। यानी आप अस्पताल में एज ए गवर्नमेंट डॉक्टर काम कर रहे हैं और फाइल पर किसी प्राइवेट मेडिकल शॉप का रेफरेंस देते हैं कि दवाई अगर हॉस्पिटल के अंदर वही दवाई अगर 190 में मिल रही है और बाहर आपको आठ सौ, आठ नौ सौ की रुपए की मिल रही है, तो आप उस गरीब पेशेंट को कहेंगे यहाँ पर नहीं जनाब, आपको इस फलां फलां मेडिकल शॉप से जाइए और वहाँ पर आपको ये दवाई लेनी है, यहाँ से है पर यहाँ से नहीं मिलेगी। और दवाई वहाँ पर होती है पर उन्हें मना कर दिया जाता कि ये अच्छी दवाई नहीं है, ये दवाई आप बाहर से लीजिए। यानी ये गवर्नमेंट एस एम जी माजरा चाहते हैं, S M G hospital Shalamar की हम आपको बात बता रहे हैं, कल की बात है। एक मरीज जो आता है और वो दवाई लेने जाता है तो उनको ये कहा जाता है कि ये दवाई का अच्छा साल्ट नहीं है, ये दवाई अच्छी नहीं है, ये यानी कि सुपीरियर नहीं है, आप इस शॉप से जाएगा। एक प्रॉपर शॉप का नाम भी दिया है जो हमने आपको शुरू में विजुअल बताए, और ये विजुअल आपको बताए हैं जो वो विजुअल देखिए ज़रा कि वो विजुअल जो पर्ची है और वहाँ पर डॉक्टर का लिखा हुआ है कि इस मेडिकल शॉप से जाकर आप दवाई खरीदिए। जो दवाई वहाँ पर 190 की और वहाँ पर 800 से भी ऊपर का रेट लगाया। अगर एक गरीब व्यक्ति, गरीब इंसान अस्पताल में कब आता है? जब स्वास्थ्य की कोई परेशानी हो, अपनों की कोई परेशानी हो, अपनी स्वास्थ्य की या अपने परिजनों की, तब वो जाकर अस्पताल में जाता, कोई खुशी से नहीं जाता। अगर वहाँ पर भी इस तरह का अगर बिजनेस चल पड़े तो यह ना बड़े ही शर्म और अफसोस की बात है। आइए बात करते हैं उस व्यक्ति से जिसके साथ ये सारी वारदात हुई है। चलिए बात करने का प्रयास करेंगे, उनसे भी जानने का कोशिश करेंगे कि आखिर पूरी बात क्या आप तक ज़रूर लाए। इसलिए लाना ज़रूरी है कि उन्होंने SMGS hospital के सुप्रिटेंडेंट जो दारा सिंह जी हैं उनसे भी बात की, पर उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात को टालते हुए बड़े लाइटली फॉर ग्रांटेड लिया कि आपको मैं पैसे दिलवा देता हूँ। जनाब, पैसे दिलवाना तो ज़रूर दूर, आपने उसकी बात को ही दरकिनार कर दिया। इसी के चलते आज हमारी ड्यूटी कहीं ना कहीं बन जाती है कि हम आप तक वो बात लाने की कोशिश करें। चलिए, इस समय हमारे साथ शीतल जी से जानने का प्रयास करें।
जी।
चलिए बात करते हैं शीतल जी से। हेलो शीतल जी।
जी।
जी नमस्कार।
जी, आ, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद जो आप अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारी
शीतल जी, मैं जानना चाहूंगी, आप अपने पेशेंट के साथ SMGS hospital Shalamar आए थे, आखिर पूरी बात क्या हुई वो भी बताइए, ताकि आम जनता भी इससे अवगत हो जाए और आला अधिकारी जो हमारे हेल्थ के हैं, कमिश्नर हैं, जो हेल्थ के और साथ ही साथ एलजी महोदय, उन तक भी बात पहुंचे कि किस तरह से हॉस्पिटल के अंदर भी भारी भरकम रकम तनख्वाहें पाने वाले लोग भी आम जनता को किस तरह से लूटने का प्रयास करें। जी शीतल जी, बताइए क्या बात हुई थी?
जी, सबसे पहले मैं यहाँ से अपनी मदर के साथ Shalamar हॉस्पिटल में गया था।
जी।
14 तारीख है, 14 तारीख को जब हम यहाँ से गए, पहले तो वहाँ पे गायनी वार्ड में जो जेंट्स होते हैं उन्हें अलाउड नहीं किया जाता है।
बिल्कुल।
मेरी मदर वहाँ पे गए, जब वहाँ अंदर डॉक्टर से मिले, उन्होंने मेडिसिन लिख कर दी। एक मेडिसिन का नाम है टैबलेट कैल्सीरम।
जी जी।
सेकंड लिखी हुई है टैबलेट पेंटॉप।
जी जी।
तो उसके बाद उन्होंने बोला कि ये मेडिसिन लेकर आओ और मुझे चेक करवाना।
जी।
जब वो मेरी मदर बाहर आए, वहाँ पर एक साथ में हॉस्पिटल के साथ में ही वहाँ पे एक शॉप है, वहाँ पे जो है प्रधानमंत्री जी की तरफ से वहाँ पे जो है मेडिसिन जो है कम जी जी, आयुष्मान का।
आयुष्मान का। जी जी
जी, वहाँ पर मेडिसिन जो है कम रेट पर मिलती है।
जी जी।
जब वहाँ गए, वहाँ पर जो टैबलेट कैल्शियम है वहाँ 190 की वहाँ मिली हमें।
जी जी।
वहाँ पे जो डॉक्टर थे उन्होंने लिखा हुआ था कि 3 महीने के लिए।
जी जी।
हमने 2 ही महीने के लिए लिया, 2 महीने के लिए वहाँ पे मिल गया 190 में।
जी जी।
जब वो वापस डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने बोला कि नहीं, ये वाली मेडिसिन नहीं, आप बाहर से लेकर आओ। फिर वो बाहर गए, जो और के शॉप थी वहां पर गए, तो वहां पर भी उन्होंने मेडिसिन ली। जब वो वापस डॉक्टर के पास गए, उन्होंने बोला ये वाली भी नहीं चाहिए। तो मदर ने पूछा कि कौन सी वाली चाहिए, उन्होंने लिखा, जो कॉपी है उस पर लिखा प्रेम मेडिसिन के पास जाना।
जी जी। ये उस डॉक्टर ने लिखा?
हाँ जी।
ये डॉक्टर कौन थे आपके वहाँ, गायनी की कौन सी डॉक्टर थी?
यहाँ पर स्टैंप लगी हुई है doctor Amita Gupta, professor and HOD.
Ji.
Second लगी हुई है doctor Rita Thakur, assistant professor.
जी जी।
डॉक्टर आकृति मनहास, लेक्चरर।
जी जी।
ये तीन इस पे स्टैंप लगी हुई है।
जी जी।
तो उसके बाद जब वापस गया, वो गया प्रेम मेडिसिन के पास।
जी जी।
जब प्रेम मेडिसिन के पास गए, वहां से उन्होंने मेडिसिन लाई, बिल बना 888 रुपीज का।
जी बिल्कुल, वो हमने बिल भी शुरू में दिखाया जनता को। जी
जी। तो उसके बाद मेरी सुपरिटेंडेंट से बात हुई।
जी।
सुपरिटेंडेंट दारा सिंह जी, उनसे बात हुई। उन्होंने मुझे बोला कि आप मेरे से क्यों नहीं मिले? मैंने बोला कि हम तो अब चले गए हैं।
बिल्कुल।
बोला आपको मेरे से मिलना चाहिए। मैंने बोला देखो सर, हमें तो लूट लिया, पर ऐसा ना हो कल को ऐसे ही गरीब लोगों को और लूटा
जाए। नहीं, एक चीज से मैं बोलूंगी, जो डॉक्टर थी वो हॉस्पिटल के अंदर बैठी हुई थी, गायनिंग वार्ड की डॉक्टर थी जिन्होंने आपको लिख के दिया, ये दवाई लिख के दी।
हाँ जी, हाँ जी।
तो जो दवाई आपको 888 रुपए में मिली और वही आपको आयुष्मान से 190 में मिली, क्या वो दवाई सेम थी?
अ, दवाई जो थी असल में थोड़ा बहुत उसमें डिफरेंस था।
हम्म।
बट जो मेन चीज़ है इसमें साल्ट तो इक्वल ही रहता है।
हम्म। बिल्कुल जी बिल्कुल।
साल्ट इक्वल ही था बट कहीं ऐसा हो सकता है कि कम कम
नहीं ये भी ये भी तो हो सकती है कि वो अगर डॉक्टर का कोई कंसर्न ना होता या उनका कोई अपना बेनिफिट ना होता, वो भी ये लिख सकती थी भाई ये वाला साल्ट नहीं, प्रॉपर यही वाला लेके आओ, कहीं से भी लेके आओ। पर मैं उसी शॉप का नाम क्यों लिखा, ये बड़ा सवाल हमारे भी ध्यान में आ रहा, बार बार यही हमारा सवाल आ रहा है कि उसी शॉप का क्यों नाम लिया, आपने पूछा नहीं कि इसी शॉप से क्यों?
अ- असल में वहाँ पर जेंट्स को अलाउड नहीं था। मदर की आपको पता ही है, मदर मेरे अनएजुकेट है, तो उन्होंने मुझे बोला कि क्या पता जो महँगी मेडिसिन है वो उससे ज़्यादा असर होगा, जो सस्ती वाली है उससे नहीं होगा।
बिल्कुल। जी जी। हम्म, जी। जी जी।
तो उसके बाद मेरी सुप्रिटेंडेंट सर से बात हुई, उन्होंने बोला कि अ, आप मेरे से क्यों नहीं मिले, ऐसा नहीं हुआ, कोई बात नहीं मैं करता हूँ।
हम्म हम्म,
उनके बाद उस, उनका मैसेज आया, उन्होंने लिखा कि मैं इस मैटर को टेकअप करूँगा, जो जीएमसी प्रिंसिपल है और गायनी की एचओडी है।
जी। हम्म हम्म
तो मैंने उनसे एक ही बात बोली सुप्रिटेंडेंट सर से कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें बस उनका टर्मिनेशन ऑर्डर चाहिए।
जी जी।
तो जी।
उसके बाद जब आपने कोई कोई रिप्लाई उसके बाद नहीं आया?
उसके बाद कोई भी रिप्लाई नहीं आया।
आपने किसी कहीं मेल किया इस चीज़ का, नोटिस में लाया एडमिनिस्ट्रेशन को?
जी, मैंने असल में डीसी जम्मू को ईमेल किया हुआ है।
जी।
उसके बाद जो अ, यहाँ के डायरेक्टर है उनको मैंने ईमेल किया हुआ है।
जी।
कंसर्न जितने भी ऑफिसर्स हैं मैंने मैंने उनको यहाँ से ईमेल किया हुआ है।
हम्म, जी जी।
डिप्टी सुप्रिटेंडेंट है उनको भी मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज किया, उन्होंने मेरा मैसेज भी चेक किया है।
जी जी। जी जी।
बट कहीं ना कहीं अ, और आज तो मैंने जो प्रिंसिपल जीएमसी है उनको भी ईमेल डाला।
जी जी। क्या
बट कहीं ना कहीं हमें कोई भी एक पॉजिटिव रिस्पांस नहीं मिला अभी तक।
नहीं मिला, बिल्कुल, क्योंकि हमारे पास ये पूरी स्लिप हॉस्पिटल की पड़ी हुई है और ये प्रेम मेडिसिन जो आपने बताया ट्रेडर्स, यहाँ की भी न- पर्ची आपके पास स्लिप पड़ी है, जो पैसे आपने दवाई लेकर आए हैं। पर बड़े अचंभे की बात है कि आप सरकारी अस्पताल में बैठते हैं, आयुष्मान के कार्ड में अगर आपने दवाई ली है तो उनमें आपत्ति क्या है? अगर प्राइम मिनिस्टर ने गरीब लोगों के लिए, गरीब जन के लिए ये ये सुविधा खोली है तो उसका लाभ तो लेना चाहिए। अगर वो डॉक्टर साहब को वो दवाइयाँ ही पसंद नहीं आ रही हैं तो फिर बताइए इस कार्ड का क्या फ़ायदा?
जी।
यानी वही दवाई अगर चौथे दाम में आपको चौ, चौथी गुना मह चार गुना महँगी दामों पर मिले, ये तो आपने आवाज़ उठाई शीतल जी, तो हम तक ये खबर पहुंची और हम ये खबर अब यहाँ के प्रशासन, एलजी महोदय और यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन तक ला रहे हैं। और आपने कहा मैंने हर जगह ये ईमेल भी डाली, अभी तक आपको रिस्पांस नहीं मिला, तो लगता है आपको रिस्पांस मिलेगा, जबकि आपने सुप्रिटेंडेंट साहब से भी बात की कि इस तरह की बात, और मैं भी आपको कॉल कर सकते हैं, क्योंकि आपका जो व्हाट्सएप मैसेज है वो भी हमने शुरू में पूरा दिखाया, जो पर्ची पे आपको लिखा गया है वो भी हमने पूरा दिखाया, जो आपने दारा सिंह सर को मैसेज किया वो भी हमने पूरा दिखाया, उसके बावजूद भी कोई नहीं हुआ। ना जाने कितने रोज़ ऐसे लोगों को इस तरह से परेशान किया जाता होगा, किस तरह से उनको चक्कर काटे जाएंगे। एक ही पर्टिकुलर शॉप का नाम, मेडिसिन शॉप का नाम क्यों दिया, ये बड़ा सवाल। आप उस शॉप पर गए थे, आपने लाई दवाई वहां जाकर?
जी, वहाँ से दवाई लाई तो मैं हैरान हो गया जब वहाँ बिल बना 888 रुपीज़ का।
जी, जी।
एक मेडिसिन अ, जो 190 में मिल रही है, वो वहाँ पर 888 की मिल रही है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो उस वक़्त मुझे कहीं न कहीं लगा कि कुछ गलत तो हो रहा है।
बिल्कुल। हम्म। जी, जी।
सुप्रिटेंडेंट सर ने मुझे बोला बोला कि अ, इनको पहले ही यहाँ पर जो अंदर अ, शॉप खुली हुई है आयुष्मान की, इनको इनसे प्रॉब्लम है।
जी, जी। यानी इनकी प्रॉब्लम की वजह से आप आपको प्रॉब्लम है किस लिए ये समझ नहीं आ रही। दवाइयाँ के अपने खाते से दे रहे थे कि अगर मरीज़ के लिए गरीबों के लिए प्रधानमंत्री जी ने ये योजनाएँ खोली हैं, उन्होंने सुविधाएँ दी है, यानी कि इस तरह के लोग जो कहीं ना कहीं अपने मफाद के लिए आम जनता की जेबों से पैसा ऐंठ रहे। यानी कि जो दवाई आपको 190 में पहले मिली, यही बोला ना आपने, और वही दवाई आपको आठ सौ अट्ठासी रुपये में मिली, यानी कितना, यानी ये कहेंगे नौ गुना ज़्यादा आपने वो दवाई ली है।
जी।
तो कुछ सोचिए इसमें उनका क्या फ़ायदा होगा, हमें भी ये समझ नहीं आई है।
अब मैं मैं यहाँ तक सोचता हूँ, पूरे अगर जम्मू कश्मीर यूटी की बात की जाए, यहाँ पर ऐसा सिस्टम चल रहा है कि जिसको हम नज़रअंदाज़ नहीं कर सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
यहाँ पर कहीं भी देखो हॉस्पिटल में आप देखोगे वहाँ से अ, मैक्सिमम अ, जो मेडिसिन्स होती है वो बोलते हैं कुछ यहाँ से मिलेगी, कुछ बाहर से लाओ।
जी, जी।
उसके बाद कुछ डॉक्टर साहब देखोगे, वो डॉक्टर्स प्राइवेट क्लिनिक खोल के बैठे हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल।
उसके उसके बाद अ, हर जगह मतलब कि ये जो गरीब आदमी है उसे लूटा जा रहा है और उसकी कहीं भी सुनवाई नहीं होती है।
लूटा जा रहा है, बिल्कुल। नहीं शीतल जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हम तक ये खबर लाई, आपने हम तक ये न्यूज़ दी, क्योंकि अ, हम उनका भी नीरज चिब जी हैं, जो नीरज सिंह चिब जी हैं, जो कि अ, एक एनजीओ के हैं, अ, नेशन फर्स्ट शायद इसी के एनजीओ के हैं ना, वो अ, प्रधान हैं, उन्हीं उनका हम शुक्रिया करते हैं।
जी, जी।
इस तरह के काफ़ी मुद्दे वो हम तक लाते हैं, क्योंकि जब तक समाज सेवी लोग हम तक ये चीज़ें नहीं, आप लोग ना आवाज़ उठाएंगे तो मैं भी ये लोग ना जाने कितने और गरीब लोगों को लूटेंगे।
अब मैं अब मैं डिस- अब मैं डिस्ट्रिक्ट रामबन जहाँ मैं रह रहा हूँ, मैं यहाँ की बात करूंगा।
जी।
हमारे डिस्ट्रिक्ट रामबन में भी यहाँ पर आयुष्मान का जो है वहाँ पर है।
जी, काउंटर, बिल्कुल।
ब- बट यहाँ पर भी वही होता है, कुछ मेडिसिन बाहर से मिलती है।
जी, जी।
और यहाँ पर विदाउट प्रेस्क्रिप्शन के मेडिसिन मिल रही है, जो एक इलीगल काम है। विदाउट प्रेस्क्रिप्शन के ये किसी भी मेडिसिन शॉप वाले को अथॉरिटी नहीं है, वो विदाउट प्रेस्क्रिप्शन किसी को भी मेडिसिन लिख कर दे।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
बट यहाँ पर भी हो रहा है, ऐसी बहुत सारी जगह है।
यानी बहुत बड़ा नेक्सस चल रहा है स्वास्थ्य स्वास्थ्य विभाग को लेकर।
अब इसमें ऐसा है कहीं ना कहीं अ, इसमें करप्शन चल रहा है और इसमें लोग मिले हुए हैं।
हम्म।
अब कमीशन कमीशंस के ऊपर काम हो रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने।
क्योंकि उन्हें उन्हें जल्दी ही एक अच्छी लाइफ को जीना है, उन्हें पैसे कमाने हैं, तो ये गलत तरीका ये अपना रहे हैं।
बिल्कुल। भले ही गरीबों की रोजी रोटी दो वक्त की छीन जाए, भले ही गरीब जूझता रहे, भले ही गरीब की जान निकल जाए।
जी।
चलिए धन्यवाद है शीतल जी आपका हमारे तक ये खबर लाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और जितने भी हमारे व्यूअर देख रहे हैं, शायद आपकी इस खबर से वो भी अवेयर हो जाए, अगर उनके साथ भी Shalamar हॉस्पिटल में ऐसा कुछ हो रहा है या किसी अन्य हॉस्पिटल में हो रहा है तो तुरंत हम तक खबर। Thank you, धन्यवाद शीतल जी हमारे साथ जुड़ने के
जी, आपका।
भी बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी। दर्शकों, ये थे हमारे साथ शीतल जी, जो कि यहाँ पर अपनी मदर के साथ आए थे इलाज करवाने के लिए। अब अफसोस की बात है कि देखिए किस कदर शीतल जी के साथ क्या हुआ कि अगर प्रधानमंत्री जी ने गरीबों के लिए सोचा है तो खुद सोचिए, प्रधानमंत्री जी तो सोचते हैं जब लोग ही करप्शन करने पे तुले हुए हैं, ये ब्यूरोक्रेट्स, ये बड़े बड़े लोग जो मगरमच्छ की तरह बैठे हुए हैं, लोगों को नोच रहे हैं, तो अकेले प्रधानमंत्री जी क्या करेंगे? यानी बड़ा सवाल ये है। अब आम जनता जागरूक हो रही है, यानी एक बात है शालामार गवर्नमेंट हॉस्पिटल की, हमारे जम्मू की, कि एक व्यक्ति जो आता है रामबन साइड से अपनी माँ को लेकर, गायनिंग की प्रॉब्लम होती है, और जब वो गायनिंग वार्ड में जाता है, वो शुरू में आपको स्लिप्स भी हमने बताई है, तो वहाँ पर आयुष्मान कार्ड जो काउंटर है हॉस्पिटल के बाहर, वो वहाँ से जाते हैं, वो मेडिसिन लेके आते हैं, मेडिसिन मिलती है 190 की। तो जब डॉक्टर साहब के पास अंदर जाते हैं, डॉक्टर साहिबा को वो दवाई पसंद नहीं आती है, कहती है ये नहीं चलेगी, कोई और लेकर आओ। फिर किसी और लेकर जाते हैं, फिर कहते हैं जनाब ये नहीं लेते, फिर एक पर्टिकुलर दुकान का नाम लिखा हुआ जो हमने शुरू से आपको विजुअल दिखाया, ध्यान से वो देखिए, एक पर्टिकुलर दुकान का, मेडिकल शॉप का नाम लिखा हुआ है कि इस शॉप से लेकर जाइए। तो क्या उन्होंने कहा कि थोड़ा बहुत तो हम भी देखते हैं जब दवाइयों में फ़र्क होता है, जब साल्ट सेम होता है तो डॉक्टर भी कहते हैं जनाब ठीक है, पर उसी के चलते वही दवाई बाहर से उस शॉप से उनको मिलती आठ सौ अट्ठासी रुपये में। और खुद सोचिए एक गरीब व्यक्ति जो 190 बड़ी मुश्किल से दवाई के लिए जताता होगा, आयुष्मान काउंटर पर जाकर लेता होगा और शुक्रिया करता होगा प्रधानमंत्री जी का, चलिए हमारे लिए छोटी छोटी सुविधाएं बहुत काम आती है, 5 लाख का जो उसमें इलाज के लिए दिया, चलिए 5 ना से थोड़ा थोड़ा इलाज तो हो रहा है किसी ना किसी तरीके से। पर सवाल बड़ा ये है कि ये डॉक्टर साहब को तो पसंद ही नहीं आ रही जनाब दवाई, तो फिर खुद सोचिए ये तो कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री जी के द्वारा ये काउंटर खोले जाने पर गरीबों के लिए मदद करने वाले कोई भी अवहेलना कर रहे हैं, तो ऐसे डॉक्टर्स के ऊपर भी शिकंजा कसना चाहिए, क्योंकि हम कहने से गुरेज नहीं करेंगे। बहुत बड़ा नेक्सस चल रहा, ना जाने और कितने लोगों को इसी तरह से ये परेशान करते होंगे, जो लोग परेशानी के आलम में हॉस्पिटल में आते होंगे। और जब इन्होंने, शीतल जी ने कहा कि मैंने दारा सिंह जी के, क्योंकि हमने वो चैट भी आपकी लगाई जो दारा सिंह सर को सुप्रिटेंडेंट जो गवर्नमेंट यहाँ पे SMG hospital के हैं, उन तक ये इन्होंने जो चैट की है कि सर ऐसे ऐसे बात हम चाहते हैं एक्शन हो, तो उन्होंने कहा होगा आपको पैसे दो, उन्होंने कहा पैसे नहीं चाहिए, पर आज एक केस सामने आना चाहिए और कितने ऐसे केस होंगे। और इन व्यक्ति का भी कहना है शीतल जी का कि दारा सिंह सर ने खुद कहा इन डॉक्टर्स को आयुष्मान काउंटर से बड़ी प्रॉब्लम है, क्योंकि वहाँ से जनाब आपको कमीशन तो आती नहीं होगी, क्योंकि साफ कहते हैं ना, मुद्दा ही सारा पैसे का है, यानी किसी तरह से भी लेना, गरीब का खून चूसो आप, निचोड़ो जितना हो सकता निचोड़ो, पर याद रखो आप अगर आपका पेट अगर इतनी बड़ी बड़ी तनख्वाहें लेकर नहीं भर रहा जनाब, तो ये 2, 4, 500 से भी आपका भरने वाला नहीं, और ना ही आप जैसे लोगों का भला होने वाला, जो कि कहीं ना कहीं बीमारी की आलम में, परेशानी के आलम में गरीबों को निचोड़ने से, उनका खून निचोड़ने से, उनका खून पीने से बाज नहीं आते हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे लोगों को और ऐसे डॉक्टर्स को। फिलहाल सबकी बात तो नहीं करेंगे, पर उनकी ज़रूर करेंगे जिन्होंने इस पर्ची पर स्पेशल प्रिस्क्राइब किया है उस डॉक्टर, उस मेडिकल शॉप का नाम। क्यों नहीं भाई वो दवाई क्यों नहीं लगती जो 190 की है? क्या आठ सौ अट्ठासी रुपए की दवाई में कुछ ज़्यादा असर है? ये बड़ा सवाल रहेगा। ना जाने और कितने लोग इसी परेशानी के आलम में होंगे, ऐसे उनसे कमीशन के दम नाम पर उन्हें लूटा जा रहा होगा। हम ज़रूर एलजी महोदय से, यहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन या डीसी जम्मू से, जितने यहाँ कमिश्नर हेल्थ से, उनसे ज़रूर निवेदन करेंगे, इस केस की तह तक जाइए, क्योंकि हमारे पास ये सबूत पड़ा हुआ है और सबूत के आधारों पर कोर्ट बड़े बड़े फैसले सुनाती। तो जनाब आप तो एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेशन क्यों नहीं इस तरह के लोगों पर शिकंजा कसती है? एक बहुत बड़ा सवालिया निशान। SMGS hospital जो Shalamar है, काफ़ी सारी शिकायतें भी हम तक पहुंचती हैं, पर अंदर तो उनको जाना है लोगों नहीं गाइनिंग वार्ड में, पर जो महिलाएं जाती वो भी काफ़ी सारी शिकायतें करती। सबकी हम बात नहीं करते, कुछ लोग, कुछ डॉक्टर्स वहाँ पर अच्छे भी हैं, पर इस तरह की चीज़ें करने वाले लोग, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो ब्यूरो ब्यूरोक्रेट हो, चाहे वो पुलिसकर्मी हो, चाहे वो एक मंत्री हो, चाहे वो डॉक्टर हो, चाहे वो टीचर, कोई भी हो, अगर इस तरह की चीज़ें वो करेगा उन पर ज़रूर शिकंजा कसना चाहिए। आपको क्या कहना है इस वीडियो को देखकर? क्योंकि तभी कहते हैं भ्रष्टाचार मुक्त भारत, भ्रष्टाचार मुक्त जम्मू कश्मीर। प्रधानमंत्री जी ने तो नारा सही दिया था, तो क्या हम उस नारे पर खत खरे उतर रहे हैं? हम तो शुक्रिया करते हैं कि आज दिन इस तरह की चीज़ों को आम जनता एक्सपोज करने में मदद कर रही है। आप भी, अगर आपके साथ भी इस तरह का कुछ होता है तो ज़रूर हम तक लाइए, हम, हम उनको भी एक्सपोज करने में ज़रा भी संकोच नहीं करेंगे। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।